ये Bajaj Platina 110 H gear का इस साल का सबसे लेटेस्ट मॉडल है। यदि आप अपने लिए 100 सीसी या फिर 110 सीसी के सेगमेंट में एक बेहतर बाइक लेना चाहते हैं तो यह वीडियो खास तौर पर आप ही के लिए है। इस बाइक से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में आसान शब्दों में मिल जाएंगे, क्योंकि मैं इस बाइक का डिटेल रिव्यू करने वाला हूं, जिससे आपको पता लगेगा कि आपके बजट और आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको यह बाइक खरीदनी चाहिए या फिर नहीं खरीदनी चाहिए। और मैं आपको इस बाइक के सभी प्रोज एंड कॉन के बारे में भी बताऊंगा और मैं अपना पर्सनल ओपिनियन भी दूंगा। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल है। तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो technical S H T YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि इस बाइक के ऑलरेडी बहुत सारे कंप्यूटर मार्केट में अवेलेबल हैं। उनके साथ में बहुत ही जल्द चैनल पर मैसिव कंपेरिजन की वीडियोस आने वाली हैं। चैनल Subscribe होगा, बेल आइकन ऑल पर सेट होगा तो वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से एक और नई बाइक के साथ। सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के डायमेंशंस की, यानी कि लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, वजन की। इस बाइक का वजन 119 किलो का है। इस बाइक की लंबाई 2006 mm की है, इसकी चौड़ाई 741 mm की है, इसकी ऊंचाई 1100 mm की है, इसका व्हील बेस 1255 mm का है, इसका ग्राउंड क्लियरेंस 200 mm का है जो कि काफी ज्यादा है, और इसकी सीट हाइट 807 mm की है। प्लेटिना टोटल 6 कलर में आती है। आइए अब इसका वॉक अराउंड करते हैं। ये है इस बाइक की प्रॉपर लेफ्ट प्रोफाइल, ये है इस बाइक की प्रॉपर राइट प्रोफाइल और ये है इस बाइक की प्रॉपर फ्रंट प्रोफाइल, जिसमें आप इसके हेड हैंडल ORVM के डिजाइन को देख रहे हो। इसका हेड आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर में मिलता है। हेड पर ही एलईडी DRL मिलती है जो कि इग्निशन के ऑन होते ही ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती है। हेडलाइट की अगर बात की जाए तो इस बाइक में आपको हेलोजन बल्ब के साथ में इसका हेडलैम्प सेटअप मिलता है। भले ही बाइक स्टार्ट ना हो तब भी आप इसकी हेडलाइट को मैनुअली ऑन ऑफ कर सकते हो। थोड़े बहुत फ्लेक्सिबल साइड टर्न इंडिकेटर मिलते हैं जिनमें कंपनी ने बल्ब का यूज किया है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं। यहाँ पर कंफर्ट टैग को मेंशन किया है। फ्रंट मडगार्ड का डिजाइन कुछ इस तरीके का है जो कि आपको सिंगल टोन में मिलता है और इस पर आपको ग्राफिक्स भी मिल जाते हैं। सस्पेंशन पर दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर भी मिलते हैं। इस बाइक में आपको 17 इंचेस के एलॉय व्हील मिलते हैं। एलॉयज का पैटर्न कुछ इस तरीके का है। इस बाइक में आपको टोटल दो वेरिएंट मिलते हैं, डिस्क वेरिएंट और ड्रम वेरिएंट। ये इस बाइक का ड्रम वेरिएंट है। आइए बात करते हैं इसके फ्रंट टायर की। फ्रंट में आपको यूरो ग्रिप का एक ट्यूबलेस टायर मिलता है जिसका साइज भी मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि है अस्सी सौ सत्रह। फ्रंट व्हील में 130 mm का ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है विद सीबीएस। इसका मतलब होता है कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम। सस्पेंशन पर यहाँ पर एंटी स्किड ब्रेकिंग को मेंशन किया है। इस बाइक के टैंक का डिजाइन कुछ इस तरीके का है, आप देख सकते हैं गोल्डन कलर से प्लेटिना को मेंशन किया है। इसके टैंक पर आपको काफी अच्छे ग्राफिक्स मिल जाते हैं, यानी कि काफी अच्छे स्टिकर्स मिलते हैं। प्लेटिना में आपको 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। यहाँ पर आपको रबर टैंक पैड भी मिलता है। आइए अब मैं आपको इस बाइक के हैंडल के डिजाइन को यहाँ से दिखाता हूँ, ये देखिए। और इस बाइक में आपको एडिशनली हैंडल कॉल भी मिलते हैं जिनकी क्वालिटी काफी अच्छी है। आइए देखते हैं लेफ्ट हैंडल पर कौन कौन से फीचर बटन मिलते हैं। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड एक पासिंग स्विच मिलता है, यहाँ पर आपको low beam high beam switch मिलता है, उसके नीचे आपको साइड टर्न इंडिकेटर स्विच मिलता है, उसके नीचे आपको एक हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके राइट हैंडल पर आपको डेडिकेटेड हेडलाइट को ऑन ऑफ करने के लिए स्विच मिलता है, उसके नीचे आपको एक सेल्फ का स्विच मिलता है। इस बाइक की जो स्विच की क्वालिटी है ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने कंफर्टेक को मेंशन किया है। प्लेटिना के साथ में आपको दो चाबियां मिलती हैं जिनका डिजाइन कुछ इस तरीके का है। जैसे ही इस बाइक के इग्निशन को ऑन करते हैं वैसे ही इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जो स्टार्टिंग है कुछ इस तरीके से होती है। गाइस इस बाइक में आपको फुल्ली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। यदि आप इस बाइक का सेकंड वेरिएंट यानी कि डिस्क वेरिएंट लोगे तो आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो मिलेगा वो आपको सेमी डिजिटल मिलेगा। ड्रम वेरिएंट में फुली एनालॉग मिलता है और डिस्क वेरिएंट में आपको सेमी डिजिटल मिलता है। लेफ्ट साइड में स्पीडोमीटर ऑडोमीटर मिलता है, राइट साइड में आपको फ्यूल गेज मिलता है और बाकी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडिकेटर लाइट्स मिल जाते हैं। इग्निशन के ऑन होते ही इसकी जो एलईडी डीआरएल है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती है। बाइक स्टार्ट हो या फिर ना स्टार्ट हो, आप इसकी हेडलाइट को मैनुअली ऑन ऑफ कर सकते हो। आइए अब मैं आपको इसका लो बीम हाई बीम भी दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस, जैसे ही इस बाइक की हेडलाइट को ऑन करते हैं वैसे ही इसके मीटर में भी लाइट ऑन हो जाती है। इस बाइक में आपको सिंगल हॉर्न मिलता है जो कि लाउड है। कंपनी फिटेड क्रैश गार्ड मिलता है। आइए गाइस अब वहां की बात करते हैं जहां से इस बाइक की परफॉर्मेंस निकल कर आती है। जी हां, आप बिल्कुल ठीक समझे, इसके इंजन की। इस बाइक में आपको 115.45 सीसी का single cylinder air cooled BS6 four stroke two valve DTSI technology वाला एक इंजन मिलता है। इसमें आपको फ्यूल इंजेक्शन नहीं मिलता है। इस बाइक में आपको कार्बोरेटर मिलता है जो कि इस बाइक का प्लस पॉइंट भी है और निगेटिव पॉइंट भी है। इसके इंजन से आपको मैक्सिमम पावर मिलती है 8.44 bhp की 7000 आरपीएम पर और इसमें आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 9.81 न्यूटन मीटर का 5000 आरपीएम पर। इस बाइक में आपको टॉर्क काफी ज्यादा मिलता है। इस बाइक में आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गियरबॉक्स मिलता है। पैटर्न है ऑल डाउन, यानी कि सभी गियर आगे की तरफ लगेंगे। और इस बाइक में आपको सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से side stand engine cut off feature भी मिलता है। साइड पैनल पर आपको स्टिकर्स मिल जाते हैं। इस बाइक में आपको कुछ इस तरीके की सीट मिलती है। इसकी सीट जो है वाकई में गाइस बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ही ज्यादा लंबी भी है। इस बाइक का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इस सेगमेंट में जितनी भी बाइक आती हैं उन सभी में से इसकी सीट जो है सबसे लंबी है और इसकी सीट जो है सॉफ्ट भी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कंपनी ने कंफर्ट टेक को मेंशन किया है। इस बाइक के ग्रेवरेल का डिजाइन कुछ इस तरीके का है जो कि आपको सॉलिड मेटल का मिलता है। इसके सीट कवर पर कंपनी ने 110 कंफर्ट टेक को मेंशन किया है। पिलियन फुटरेस्ट आपको कुछ इस तरीके की डिजाइन में मिलता है। लेडी फुटरेस्ट और साड़ी गार्ड कंपनी फिटेड मिलता है। आइए अब बात करते हैं इसके रियर सस्पेंशन की। रियर में आपको SOS nitrox with canister hydraulic suspension मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं इसके रियर टायर की। रियर में भी आपको यूरोग्रिप का ही एक अच्छी क्वालिटी का ट्यूबलेस टायर मिलता है, जिसका साइज भी मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि है अस्सी सौ सत्रह। फ्रंट टायर में आपको कुछ इस तरीके की ग्रिप्स मिलती हैं और पीछे वाले टायर में आपको कुछ इस तरीके की ग्रिप्स मिलती हैं। ये है इस बाइक की proper rear profile. Tail light, side turn indicator में कंपनी ने बल्ब का ही यूज किया है और इस बाइक में आपको नंबर प्लेट लाइट नहीं मिलती है। आइए अब बात करते हैं इसके रियर ब्रेकिंग सिस्टम की। रियर में आपको 110 mm का ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। इस बाइक में आपको कुछ इस तरीके का एग्जॉस्ट मिलता है। आप देख सकते हैं सिंगल मफलर मिलता है जो कि क्रोम फिनिशिंग के साथ में आता है। platina 110 में आपको किक स्टार्ट का भी फीचर मिलता है जो कि काफी अच्छी बात है। गाइस ये है इस बाइक की प्रॉपर राइट प्रोफाइल। आइए अब मैं आपको यह बाइक स्टार्ट करके दिखाता हूँ, इसके सभी इलेक्ट्रिकल फीचर्स दिखाता हूँ, इस बाइक का इंजन साउंड भी सुनाता हूं और इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुनाता हूं। जैसे ही इस बाइक के इग्निशन को ऑन करते हैं वैसे ही इसकी जो डीआरएल है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती है। ये देखिए गाइस। आइए अब मैं आपको इसके साइड टर्न इंडिकेटर ऑन करके दिखा देता हूं। ये देखिए, आप इसकी हेडलाइट को मैनुअली ऑन ऑफ कर सकते हो। ये देखिए गाइस, कुछ इस तरीके से लो बीम हाई बीम भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आइए अब मैं आपको इस बाइक का side stand engine cut off feature भी दिखाता हूँ। ये बाइक अभी स्टार्ट है गाइस। आइए मैं इसका साइड स्टैंड लगाता हूँ। ये देखिए गाइस, फर्स्ट गियर डालता हूं क्लच लेकर। जैसे ही मैंने इसका फर्स्ट गियर डाला वैसे ही ये बाइक ऑटोमेटिकली बंद हो गई। दोबारा से स्टार्ट करके मैं आपको इस बाइक का इंजन साउंड सुनाता हूं और इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुनाता हूं। ये बाइक जो है सिंगल प्रेस में स्टार्ट हो जाती है। अब आप इसका इंजन साउंड सुनिए और इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुनिए।
मैं स्पेशल थैंक्स कहना चाहूंगा शंकर बजाज को, जिन्होंने यह बाइक मुझे प्रॉपर रिव्यू के लिए प्रोवाइड की है। इनका ये शोरूम उत्तर प्रदेश के इटावा जिले के मेन सिटी इटावा में है और इटावा में भी दो जगह, पक्के बाग पर और पक्के तालाब पर। इनका नंबर और इनका एड्रेस आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। यदि आपको बजाज की कोई भी बाइक लेनी हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इनके पास बजाज की सभी मॉडल की बाइक ऑल टाइम अवेलेबल होती हैं। यदि कोई पर्टिकुलर आपके हिसाब से मॉडल अवेलेबल नहीं है तो वो बहुत ही जल्द आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ का स्टाफ काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेटिव है, आपको यहाँ से बाइक लेने में कोई भी समस्या नहीं होगी। यदि आप वीडियो देखकर जाएं तो आप हमारा रेफरेंस भी दे सकते हैं कि हमने technical S H T YouTube channel पर वीडियो देखी थी, वो देखकर मैं आया हूं। बहुत ही जल्द बजाज की नई बाइक लॉन्च होने वाली है और कुछ नए बाइक के मॉडल भी आने वाले हैं। उन सभी की वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। आप technical S H T YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, जिससे मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे ना छूटे। आइए अब बात करते हैं इस बाइक के price, mileage, warranty, pros and con, final conclusion के साथ साथ मेरे पर्सनल ओपिनियन की। बजाज कंपनी अपनी इस बाइक पर पांच साल की स्टैंडर्ड वारंटी देती है और पचहत्तर हजार किलोमीटर तक स्टैंडर्ड वारंटी देती है। वारंटी के मामले में ये बाइक नंबर वन है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, यदि आप अपनी बाइक के लिए एडिशनल एसेसरी सर्च कर रहे हो, स्पेयर पार्ट सर्च कर रहे हो, राइडिंग गियर सर्च कर रहे हो या फिर अपनी बाइक को मेंटेन रखने के लिए अच्छे प्रोडक्ट सर्च कर रहे हो, यदि वो आपको आपके लोकल मार्केट में नहीं मिल रहे हैं या फिर आपको ज्यादा कीमत पे मिल रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, मैं उन सभी के Best Offer Buy Link आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पर आप उनको क्लिक करके बेस्ट ऑफर में हैवी डिस्काउंट पे मार्केट से कम कीमत पे ओरिजिनल प्रोडक्ट को खरीद सकते हो। माइलेज की अगर बात की जाए तो आप इस बाइक से मैक्सिमम 75 टू 85 तक का माइलेज निकाल सकते हो। फिर वो आपकी राइडिंग पर डिपेंड करता है और आपकी बाइक की कंडीशन पर डिपेंड करता है। आइए बात करते हैं इस बाइक की कीमत की। ये बाइक जो है टोटल दो वेरिएंट में आती है, जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ, डिस्क वेरिएंट में और ड्रम वेरिएंट में। दोनों वेरिएंट में Price का कोई भी ज्यादा फर्क नहीं है, एक से दो हजार रुपए का ही डिफरेंस है। ड्रम वेरिएंट में ये बाइक आपको ऑन रोड लगभग बयासी हजार रुपए के आसपास मिल जाएगी और डिस्क वेरिएंट में ये बाइक आपको ऑन रोड लगभग तिरासी या फिर चौरासी हजार रुपए के आसपास मिल जाएगी। Price का आप केवल रफ आइडिया ही माने, क्योंकि हर स्टेट की, हर डिस्ट्रिक्ट की और हर शोरूम की अलग अलग Price होती है। आइए अब बात करते हैं इस बाइक के प्लस पॉइंट की और निगेटिव पॉइंट की, यानी कि प्रोस एंड कॉन की। सबसे पहले बात करेंगे इस बाइक के प्रोस की। इस बाइक की जो Price है इस सेगमेंट में सबसे अच्छी है और इसी के साथ साथ इस बाइक में आपको काफी कंफर्टेबल राइड मिलती है, इंजन आपको काफी अच्छा मिलता है, पांच गियर मिलते हैं इस सेगमेंट में और किसी भी बाइक में आपको पांच गियर नहीं मिलेंगे। ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, एलॉय व्हील मिलते हैं, इसकी सीट बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ही लंबी इसकी सीट है। आइए अब बात करते हैं इस बाइक के कॉन की, यानी कि इसके निगेटिव पॉइंट की। इस बाइक में आपको कार्बोरेटर मिलता है आज के टाइम में भी। ये कुछ लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छी बात है जिन लोगों को फ्यूल इंजेक्शन बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन जिसको फ्यूल इंजेक्शन पसंद है और वो प्लेटिना लेना चाहता है तो उसके लिए तो ये नेगेटिव पॉइंट हो गया। आइए अब बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की कि आपको डिस्क वेरिएंट में लेनी चाहिए या फिर ड्रम वेरिएंट में लेनी चाहिए। मेरे पर्सनल सजेशन की अगर बात की जाए तो मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करता हूं कि आप इस बाइक को डिस्क वेरिएंट में ही खरीदें, क्योंकि आपको रुपए कम देने पड़ रहे हैं, यानी कि हज़ार दो हज़ार रुपए ही एक्स्ट्रा देने पड़ रहे हैं। उसमें आपको डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम भी मिल जाएगा और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आपको सेमी डिजिटल मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छी बात है। अब मैं ये उम्मीद करता हूं इस बाइक से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में आसान शब्दों में मिल गए होंगे और आपने ये डिसाइड कर लिया होगा कि आप इस बाइक को खरीद रहे हो या फिर नहीं खरीद रहे हो। जो भी आपका डिसीजन हो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और आप अपना रीजन भी जरूर दें कि आपने इस बाइक को सिलेक्ट किया है तो क्यों सिलेक्ट किया है और सिलेक्ट नहीं किया है तो क्यों सिलेक्ट नहीं किया है। यदि आप उसको अच्छे से एक्सप्लेन करोगे तो मैं आपके कमेंट को इसी वीडियो में पिन भी करूंगा। अब आप एक काम करिए, सबसे पहले तो technical S H T YouTube channel को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि इस बाइक के बहुत सारे कंपटीटर ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं। उनके साथ में बहुत ही जल्द चैनल पर इसके साथ में मैसिव कंपैरिजन की वीडियोस आने वाली हैं। मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात की जाए तो मैं आपको यह बाइक 100% रिकमेंड करता हूं। अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, जरा आप इसको ध्यान से सुनिए। यदि किसी भी कारण की वजह से ये बाइक आपको पसंद नहीं आई है और आप इसी सेगमेंट में कोई और बाइक लेना चाहते हो तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस सेगमेंट में इंडियन मार्केट में 7 से 8 बाइक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हैं, जिनका मैंने मैसिव कंपैरिजन किया है। मैंने उस वीडियो में डिटेल में बताया है कौन सी बाइक किसके लिए बेहतर है और कौन सी बाइक किससे बेहतर है। वो लगभग 25 से 30 मिनट के आसपास की वीडियो है। यदि आप उस वीडियो को देख लोगे तो आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यदि आप उनमें से किसी भी बाइक का ऐसे ही रिव्यू देखना चाहते हैं या फिर उनका मैसिव कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो वो वीडियोस भी ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल हैं। चैनल पर डेडिकेटेड प्लेलिस्ट बनी हुई है बाइक की भी और बाइक कंपैरिजन की भी। सभी वीडियोस के लिंक, सभी प्लेलिस्ट के लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब मैं आपको बाइक खरीदने से रिलेटेड एक पर्सनल सजेशन देता हूं। किसी भी बाइक को खरीदने से पहले सबसे पहले तो आप उसका डेडिकेटेड रिव्यू देखिए, उसके बाद में आप उसके जितने भी मैसिव कंपैरिजन देख सकते हैं वो जाकर आप जरूर देख लें। उससे क्या होगा, आप और भी ज्यादा कॉन्फिडेंट फील करेंगे कि आपकी बाइक जो है अपने सेगमेंट में सबसे बेस्ट बाइक है। बाइक खरीदने से रिलेटेड एक और मैं आपको पर्सनल सजेशन देता हूं, किसी भी बाइक को खरीदने से पहले आप जब भी शोरूम पर जाएं वहां जाकर आप जरूर पूछें कि कंपनी की तरफ से क्या ऑफर मिल रहा है और शोरूम की तरफ से आप क्या एडिशनल ऑफर दे रही हो।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल है फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।